डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम class eighth exercise four A को कंप्लीट करेंगे। इसमें हमें क्यूब्स के बारे में स्टडी करना है। दो चीज़ें हम पढ़ते आ रहे हैं, स्क्वायर और cube. स्क्वायर का मतलब होता है पावर टू और cube का मतलब होता है पावर थ्री। अब थ्री पावर का मतलब क्या है, जैसे three raise to power three है यहाँ पे, तो आपने क्या करना है, इसको जिस नंबर की पावर है ये उसको उतनी ही बार मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये बन जाएगा cube. थ्री पावर है तो थ्री को थ्री टाइम्स हमने मल्टीप्लाई किया तो ये आ जाएगा इसका आंसर cube का। थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन। ऐसे ही नेक्स्ट अगर आप देखें एट रेज टू पावर थ्री, तो eight into eight into eight, तो ये बन जाएगा एट एट जा सिक्सटीन, सिक्सटीन एट जा फाइव वन टू। ठीक है, इस तरह से आपको इनको सॉल्व करना है। नेक्स्ट है जैसे sixty raise to power three, तो आप क्या करेंगे, sixty multiply sixty multiply sixty. अब इसका आसान तरीका क्या है, जीरो काउंट कर लो, वन टू थ्री, तो थ्री जीरो तो एज इट इज़ आपने लगा देनी है और सिक्स की मल्टीप्लाई कर देनी है। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स की सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो आता है टू वन सिक्स, तो ये बन गया हमारा सिक्सटी cube. फिर नेक्स्ट है माइनस। अब माइनस वाली जब भी स्टेटमेंट आए तो आपको क्या ध्यान रखना है कि अगर माइनस वाले वर्ड की पावर इवन होती है, अगर पावर इवन होती है जैसे टू फोर सिक्स एट टेन, तो माइनस आंसर में नहीं लगाना है, माइनस खत्म हो जाता है, प्लस बन जाता है। लेकिन माइनस वाले की पावर अगर ओड होती है, ओड नंबर होती है, तो आंसर के आगे माइनस लगाया जाता है। तो यहाँ पर जो पावर है हम थ्री को स्टडी कर रहे हैं, पावर थ्री, और थ्री जो है वो ओड नंबर होता है, इसलिए आंसर में माइनस आएगा ही आएगा। नेक्स्ट है माइनस नाइन cube, तो इसको हम जब इस तरह से करेंगे minus nine multiply minus nine multiply minus nine, तो माइनस को आपको देखने की जरूरत नहीं है, आपने नॉर्मल जो नंबर्स हैं उनको मल्टीप्लाई करना है। नाइन नाइन जा एटी वन, एटी वन नाइन जा सेवन ट्वेंटी नाइन, ठीक है, तो सेवन ट्वेंटी नाइन आ गया। और मैंने आपको बताया पावर ओड हो तो माइनस आंसर में आता है, तो पावर थ्री है तो माइनस सेवन ट्वेंटी नाइन इसका आंसर आपको लिख देना है। नेक्स्ट है थ्री बाई फोर, सेम है, कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, थ्री बाई फोर है तो इसको आप लिखेंगे three by four multiply three by four multiply three by four. ऊपर वालों की मल्टीप्लाई आपस में कर देनी है और नीचे वालों की आपस में, तो ऊपर वालों की मल्टीप्लाई ऊपर लिख देनी है, नीचे वालों के नीचे। थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन ऊपर आ जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर नीचे आ जाएगा। ठीक है, इस तरह से आपको इसको सॉल्व कर देना है। नेक्स्ट स्टेटमेंट भी सेम, इसमें दोनों ही चीज़ें minus two by three multiply minus two by three multiply minus two by three, तो ये आ जाएगा टू टू जा फोर टू जा एट डिवाइड बाई थ्री थ्री जा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, और पावर ओड है तो माइनस था तो माइनस आंसर में भी आपको लगा देना है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है three point two raise to power three. अब पॉइंट वाली स्टेटमेंट को भी आपने सेम उसी तरीके से करना है, बस आपने इसका पॉइंट हटा देना है, तो ये आ जाएगा थर्टी टू बाई टेन, तो इसको आप लिखेंगे थर्टी टू बाई टेन और थर्टी टू बाई टेन। अब आपको क्या करना है, ऊपर वालों की मल्टीप्लाई करके ऊपर लिख देना है, नीचे वालों की हो जाएगा थाउजेंड, तीन जीरो हो जाएंगी तो थाउजेंड। अब थर्टी टू की अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं थर्टी टू से, फिर दोबारा करेंगे तो आपको जो आंसर मिलेगा वो मिलेगा थ्री टू सेवन सिक्स एट। अब नीचे तीन जीरो हैं तो तीन के बाद हम पॉइंट लगाएंगे तो आंसर हमारा फाइनल बनेगा three two point seven six eight. इस तरह से आपने करना है। तो पॉइंट को क्या किया हमने, हटा दिया पहले नीचे, फिर उन जितने भी ज़ीरो अब बनेगी उसको हमने इकट्ठा कर दिया, फिर लास्ट में उन ज़ीरो की वजह से जहां पर भी पॉइंट लगेगा वहां पे हमें दोबारा से लगा देना है। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं, माइनस, अ, ज़ीरो पॉइंट फाइव है तो फाइव बाई टेन लिखेंगे, फिर multiply minus five by ten लिखेंगे और multiply minus five by ten लिखेंगे। अब ऊपर हो जाएगा, देखो माइनस है और ओड पावर है तो माइनस तो रहेगा रहेगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव और नीचे आ जाएगा थाउजेंड। अब तीन के बाद पॉइंट लगाएंगे, इधर से काउंट करना स्टार्ट करते हैं हमेशा, तो आंसर बनेगा minus zero point one two five. तो ये आपका फाइनल आंसर। नेक्स्ट है minus two point, uh, zero point two, तो सेम इसी मेथड से आपको करना है, minus two by ten multiply minus two by ten multiply minus two by ten, तो ये, ओ, सॉरी टेन, तो ये आंसर बनेगा टू टू जा फोर टू जा eight minus eight by thousand. आप पॉइंट लगाएंगे तो एट वन टू थ्री, तो ये बन जाएगा zero point zero eight. Next statement है minus forty raise to power three, तो आप करेंगे minus forty multiply minus forty multiply minus forty, ठीक है। तो इनको अगर आप सॉल्व करते हैं तो क्या करोगे, माइनस एज इट इज रहेगा, वन टू थ्री थ्री जीरो भी आएंगी और फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, तो माइनस का सिक्सटी फोर थाउजेंड आपका आंसर आपको मिलेगा। लास्ट वाले को फोर को four by nine, four by nine और फोर बाई नाइन, तो आंसर आपका बन जाएगा sixty four by seven twenty nine. Next, अ, जो स्टेटमेंट है हमारी वो है looking at the following number state which of them are perfect cube. कौन कौन से इनमें से परफेक्ट cube हैं वो आपको बताना है। परफेक्ट cube के लिए आपको याद रखना है जीरो जो है वो थ्री की टेबल वाली होनी चाहिए, जैसे या तो तीन जीरो हो या फिर छः हो या फिर नौ जीरो लगी हुई हो, ठीक है। इस तरह से थ्री की टेबल वाली जीरो पीछे होनी चाहिए। अगर ये थ्री की टेबल वाली जीरो है तो आंसर यस है कि वो परफेक्ट cube होगा, अगर नहीं है तो नहीं होगा। कैसे, चलिए देखते हैं। फर्स्ट है, इसमें है वन और इसके पीछे है डबल ज़ीरो। तो ये एक परफेक्ट स्क्वायर हो सकता है, परफेक्ट cube नहीं होगा। ठीक है, क्यों नहीं होगा? क्योंकि ज़ीरो जो है वो इवन है। यहाँ पर अगर हम देखें, इसमें हम देखते हैं यहाँ पर जो ज़ीरो है वो है टू टू फोर टू सिक्स, तो सिक्स जीरो वाला परफेक्ट cube होगा? बिल्कुल होगा। तो इसका आंसर लिखेंगे हम yes, it is a perfect cube. Next है सी पार्ट जो है, इसमें दो जीरो हैं, इवन है तो ये परफेक्ट cube नहीं है, और ये जो डी है उसमें तीन जीरो हैं, तो ये भी एक परफेक्ट cube होगा। ठीक है, तो बेसिक को आप समझो तो ज़्यादा आसानी से आप कर पाओगे। नेक्स्ट है write the unit digit of the following cube. तो हमें सिर्फ इसकी unit Digits बतानी है। तो unit Digits बताने के लिए आपको क्या करना है, सबको मल्टीप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप लास्ट नंबर लें। जैसे 387 है तो सेवन लास्ट नंबर है, इसको तीन बार मल्टीप्लाई करना है हमें, तीन बार भी पूरा करने की जरूरत नहीं है। सेवन सेवन या फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का लास्ट वर्ड नोट कर लेना है नाइन, फिर नाइन की सेवन से मल्टीप्लाई कर दें, नाइन सेवन या सिक्सटी थ्री, तो सिक्सटी थ्री की लास्ट डिजिट क्या है थ्री, तो फर्स्ट वाले का आंसर आएगा unit digit of 387 cube is three. तो फर्स्ट वाले का आंसर कितना बनेगा आपका थ्री। ऐसे ही नेक्स्ट अगर आप देखें थ्री unit Digits है यहाँ पर, तो आप करेंगे three into three into three, तो थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, और ट्वेंटी सेवन की लास्ट डिजिट क्या होती है सेवन, तो इसका सेकंड वाले का आंसर बनेगा unit digit of eighty three cube is seven. ठीक है, नेक्स्ट है इसी तरह से वन, तो one into one into one, तो वन वन जा वन वन जा वन, इसकी unit Digits बनेगी वन, इसकी बनेगी ज़ीरो, इसकी है four into four into four, four four जा सिक्सटीन, सिक्सटीन की लास्ट डिजिट सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर की unit Digits क्या बनेगी फोर। ठीक है, इस तरह से आपको करना है, सिर्फ लास्ट डिजिट को तीन बार मल्टीप्लाई करके आपको आंसर निकाल देना है। यहाँ पर फाइव है तो फाइव वाले की unit Digits हमेशा फाइव ही बनती है, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, तो वन ट्वेंटी फाइव की लास्ट डिजिट क्या है फाइव। इस तरह से आपको इसको सॉल्व करना है। नेक्स्ट और लास्ट सम जो है वो है हमारा find the odd numbers to be added to get the following cubes. नीचे जो हमारे cube दिए गए हैं इनको हमें किस तरह से लिखना है, ओड नंबर्स के सम्स में लिखना है। अब ओड नंबर्स के सम्स में लिखने का तरीका क्या है, उसके लिए आपको एक फॉर्मूला याद रखना है, एन इंटू या फिर मल्टीप्लाई लिख सकते हैं आप, n multiply n minus one plus one. अब ये है क्या, इसको यूज कैसे करना है आपको, वो आपको ध्यान देना है। जो एन है, एन का मतलब है किसका cube करना है हमें, जी यहाँ पे जैसे फर्स्ट वाले में है सेवन का cube करना है हमें, तो यहाँ रखेंगे हम सेवन।
और एन माइनस वन का मतलब उससे एक कम, तो सेवन से एक कम क्या होता है? सिक्स, फिर प्लस वन। अब मल्टीप्लाई पहले किया जाता है, सेवन सिक्स जा forty two, forty two plus one कितना होता है? Forty three. तो अब हमें क्या करना है, हमें फोर्टी थ्री से स्टार्ट करके सात ओड नंबर लिखने हैं और उनको जोड़ने पर आप देखना सेवन का cube बनेगा। ठीक है, तो कैसे फोर्टी थ्री से अगर हम स्टार्ट करते हैं तो कौन कौन से बनेंगे? फोर्टी थ्री, फिर बनेगा फोर्टी फाइव, फिर बनेगा फोर्टी सेवन, फिर बनेगा forty nine, fifty one, fifty three और फिफ्टी फाइव। इन सात नंबरों को अगर हम जोड़ेंगे ओड नंबर्स को तो हमारा सेवन का cube हमें मिल जाएगा। ठीक है, ऐसे ही नेक्स्ट वाला अगर आप देखते हैं ट्वेल्व cube, तो फॉर्मूला तो वही रहेगा हमारा, n into n minus one plus one. तो एन कितना है आपकी बात? ट्वेल्व, तो twelve multiply n minus one का मतलब क्या होता है? उससे एक कम, तो इलेवन प्लस वन, तो ये बन जाएगा ट्वेल्व मल्टीप्लाई इलेवन कितना होता है? ट्वेल्व, ये बन जाएगा हमारा one thirty two plus one करेंगे तो वन थर्टी थ्री। अब हमें क्या करना है, वन थर्टी थ्री से स्टार्ट करके ओड नंबर लिखने हैं लगातार। तो कितने ओड नंबर लिखने हैं? जितना एन है ट्वेल्व। तो कौन कौन से बनेगा आपके? वन थर्टी थ्री, फिर बनेगा वन थर्टी फाइव, फिर one thirty seven, one thirty nine, one, फिर बनेगा one forty one, one forty three, one forty five, one forty seven, one forty nine, one fifty one, one fifty three और वन फिफ्टी फाइव। लास्ट सम है हमारा फोर cube. तो फोर cube अगर हमें करना है तो एन की वैल्यू है फोर, तो four multiply n minus one मतलब एक कम, तो three plus one, four three जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और वन कितना होता है? थर्टीन। तो चार और नंबर को जोड़ दो, थर्टीन, फिफ्टीन, सेवनटीन और नाइनटीन। ठीक है, तो इसको आपने लिखना है thirteen plus fifteen plus seventeen plus nineteen. ठीक है, तो ये आपका लास्ट सम था। इस वीडियो में हमने कंप्लीट किया है हमारी exercise 4A को। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, समझ आया हो तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं और हमारे।